हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो एवी क्लासिस हमारे जो चेप्टर चला था इस तरह तो मट्रियल का स्प्रिंग का हम जो छोट छोटी डेफिनिशन है उनको मैं समझा रहा था तो इसको नेक्स टर्म है वह स्प्रिंग इंडेक्स इस प्रिंग इंडेक्स क्या होता तो इसको इस्टाट करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जो सब्सक्राइब कर लें बैल आइकॉन को दबा लें और हमारा फिर वीडियो कंप्लीट पूरा देखें जिससे कि आपको लास्ट तक पूरे कंसेप् सब्सक्राइब कर दिया कि स्टाट करते हैं आज करें स्प्रिंग इंडेक्स क्या होता अग्जम्पल से आपको डाइग्रम समझा देते हैं आपको यह की स्प्रिंग है एक स्प्रिंग है यह क्या एक्सेस होती है यहां पर लोड लगता है पर से यह क्या होता इसका डाइमीटर क्या होता इसका डाइमीटर यह क्या होता इस कोईल का डाइमीटर इसको capital D से डॉनलेट करते है इससे capital D से capital D इसको small d से तो अब इस्प्रिंग इंडेक्स क्या होता है जो mean coil diameter है वो जो wire का diameter है इसको क्या wire का diameter होता है इसा जी wire है जो हमारा यह wire है इस तरह है यह जो इसका diameter होता है A D वो जी mean coil पूरा यहां से यहां था इसके axis के center था इसके center था इसके बीच का जो diameter होता है उसे mean coil diameter बोलते है इसको wire का diameter होता है इन दोनों के जो ratio होता है उसको आपन क्या बोलते है spring index इसकी definition लिख देते हैं अपन it is defined the ratio of mean coil diameter to the the buyer diameter इट इज नोटेड बाइ सी सी से डिनोटेड करते हैं इसको किस से सी से मैथमेटिकली मैथमेटिकली सी इज कल टू कैप्टल डी अपॉन इसमाल डी इसमें कैप्टल डी क्या होता है मीन कोईल डायमीटर स्मॉल डी बायर डायमीटर बायर डायमीटर इट इज नमबर एक नमबर होता है के कोई डायमेंशन नहीं होती है इट इज आ नमबर एंड डजन्ट हैव यूनिट इनमबर होता है की कोई यूनिट नहीं होती है तो आपनी स्प्रिंग इंडेक्स समझाएं मैंने इसमें इसको क्या बोलते हैं स्प्रिंग इंडेक्स दोस्तों वीडियो पसंदा है लाइक करें और इसको बताएं इस तरह मैंने जैसे की अपने इससे प्ली लिस्ट इसमें आप देखेंगे मैं जो कॉलम्स का ओलरडी चैप्टर में कंप्लीट पूरा कराया मैंने इस तरह मैं म्ट्राइग करें है तो आप इस ताह है मेरे चैइनल को सबस्कार कर ल कि आपको पूरा फायदा है में सब्जेक्ट होगा थैंको फ्रेंट्स